अवल्ला मुल्ला पकड़पा कुपल्ला वेगा ही बल्ला रसुल्ला पुकारो कयामत के दिन में अनामत भी जावे मुसीबत न पाओ सहिम्मत महारो रको याद दिल में मोहबत का कलमा मुसल्मान सारे न वीजी कुपल्ला इलिल्ला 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 पहरी मन माथाय हरक एजरक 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 खेतर ने सी माणे क्यारे पंखीडानी हारे हारे खेतर ने सी माणे क्यारे पंखीडानी हारे हारे तस्वीयो नी थाए परक ए अजरक खैरी मन मा थाए हरक ए अजरक खैरी मन मा थाए हरक ए अजरक कि यूख कि अजरुक। हुच्छच जियू एकॉचा थाय। जैंडित में चॉच्छित किस्थों चॉच कर्सके हिएंगा थाजघ। आजब दिज्ट। झार गमस्तों में इंद फॉच्छ एक्ट प्रग। एक्टॉच्छित लिए्ट आजड़क। In simpler terms, Ajrak is a resist dyeing and printing art of breath-taking beauty on cotton, wool or silk. It is important to note that, from the beginning to the finish, Ajrak is exclusively handcrafted. Today, Ajrak is practiced in three places, Sindh, Badmer and Kach. In Gujarat, a few kilometers from Bhuj, lie the villages of Ajrakpur and Dharmarka, where the Khatri community still nurtures this invaluable heritage. Prominent among them is Dr. Ismail Bhai Khatri and his sons Junaid and Sufyan, along with their family of craftspersons. When there was a Prominent so far, there were a lot of work, so if the land had been in place, there were people who were living in the forest, They had to do some work, they hadn't had to do some work. So this is the same, the same words were written, the same words of the back and the This is a聞ent to them. So this is why, The Kriya and Juma were now picked up a lot of work. अमारा जे अंसेस्टर हो हता, ये सिंधिति आविला आता, शोर्सोन चोत्रिसमा, जारे एमने सिंधिति जी आहना राजा राव भारमल जी आता, इमने इन्वाइट करे आता, और दमर का गाम पसंद करियो हतु, ये पन अजरख वपराती ये आहना जे सिंधि आने जत, जे माल मालदारियो मांटे आतू, मालदारियो नुँ शुचके, ठोड़ू ठोड़ू पेरुवास चेंज थावा मन्दियो, ये निれ मार्केट चेंज थावा मन्दियो, जाने आची इन्वार्केट मांटे डेवलोप् थावा मन्दियो कि अगली सोने पचास मां केमिकल आवा नुचालू थियूं कानके केमिकल कलर जेछे इबनावा मां बहुँ इजी अन्हें बाव मां पां सस्तू वर्टो थो तूं एले केमिकल कलर जल्दी पकड़ ले लिए इसके बीच में हमारे पिता जी को ऐसा हुआ कि बच्चों को नेच करने के लिए वेजते थे तो उन्होंने का कि यह तो एंपोर्टेट रंग है आप इनको ज्यादा बनाओ दुनिया में इसकी बारी डिमांड है तो हम लोगों ने यह नेचरल डाई है उसको प्रोडुक्शन में सेट करते गए आज़ता और केमिकल को कम करते गए इसको हम ब करीब साड़े 300-400 साल से वहां रह रहे है लेकिन वह नदी जो है वह 1989 के अगल बगल में वह सूख गई 26 जनवरी 2001 में जो अर्थ को एक हुआ तब हमारे लोगों ने सोचा कि अभी तो कोई गाउं में अच्छा पानी हो वहां चले जाए तो फिर हमने यह अजरक पूर बनाया और अजरक का जो पैटरंस है वो बना हुआ ही ऐसा है कि उसमें राउन भी एकठा हो गया है फिर एक पूरी दुनिया की जो खुबसूरत चीजे हैं वो उस अजरक के पैटर्स में एकठा हो गई है और इसी लिए ही सब लोगों को अजरक बहुत ही पसंदा आता है अजरक जो बनता है ये पहले कपड़ा जो है सफेद उसमें से टार्च है उसको निकालना है पुराना तरीका इस टार्च निकालने का ये है कि ये केस्टर ओइल ये केमल डंग और सोडा एस इसको पानी में गोल के एरंडी का तेल मिक्स करके साबून बनाया जाता है और उस इसका सॉलीशन बना के इस कपड़े को एक रात बेगो के रख देते हैं जब तक ये कपड़े के अंदर जाग आ जाए तब तक ये प्रोसेस करते रहते हैं इसके बाद प्लेन मानी के अंदर इसकी दोलाई कर देते हैं इसके बाद कपड़े को हरडे के अंदर डाइंग करक दूप में सुका थे तो जहां पर दूप आती है वह रंग ठोड़ा गहरा आता है अगर दोनों तरफ प्रिंटिंग करना है तो आधा सुका हो जाए इसके बाद इसको ऐसे पलता देते हैं इसके बाद इसके उपर ब्लोक से प्रिंटिंग होती है रेजिस्ट में अजरख जो है वह एक ही ब्लोक से दोनों साइड प्रिंटिंग होती है कि रेजिस्ट में हम इस्तमाल करते हैं ये गम अरेबिक और ये चूना इसका पेस्ट बना के इसके उपर प्रिंटिंग करते हैं अब ये जो प्रिंटिंग है इसको रेजिस्ट बोलते हैं ये अपनी जगह पे चिपक जाता है बाकी की जगह पे रंग आ जाता है और जब इसक जाता है और यहां पर वाइट डिजाइन पड़ जाती है इसके बाद काला रंग जो है हम बनाते हैं पुराना लोहा, गुड चने का आटा और पानी डालके दो आपता रख देते हैं फिर इसके अंदर यह इंबली का बीज का आटा डालके इसको पकाते हैं तो वो पैस्ट हम ब्लोक से यहां पर प्रिंटिंग करते हैं और इसके बाद हम ऐलम का रेजिस्ट बनाते हैं ऐलम डालते हैं, मिटी डालते हैं, जोवार का आटा और गब भी डालते हैं और इसके उपर लकडी का वेर डाल देते हैं, तो वो क्या है कि वो पेस्ट भही ठहर जाता है, दूसरी जगह टच नहीं होता है जब कपड़ा उठाती है अब इसको इंडी को में डाइंग करना है, पुराने जमाने में हमारे पास वाइल्ड इंडी को मिलता था और जब बारिस होती तब ये अपने आप निकल आता था, इसको एक रात बिगो के रखते हैं, फिर इसको बीटिंग करते हैं, तो इसके अंदर ऐसा कच्रे जैसे कण बन जाते हैं इंडी को के, और फिर उपर का पानी आहस्ता आहस्ता निकाल के, नीचे मोटे कपड़े में ल अब ये नेचरल इंडी को को पी एच जो है, ग्यारा से बारा होना चाहिए उसके लिए लाइम इस्तमाल करते हैं चुना, इसमें डेली टेजर्ट में काशिया टोरा सीड है, या हिना लीव्स है, या गुड है, या खजूर है, वो चारों में से कोई भी एक डाल सकते हैं, जब इसके पानी का रंग पीला होता है, तब कलर अच्छा है, उपर की जाग है, वो ब्लू कलर की हो भी, उसके अंदर कपड़ा डालेंगे, तो अंदर पीला देखेगा, बाहर निकालेंगे, ऑक्सीजन मिलेगा, तब ये ब्लू हो जाएगा, लेकिन ये जो प्रिंटिंग है, हमारा रजिस्ट वगेरा, उसमें हम मैक्सिमम दो बार डाई कर सकते हैं, अगर तीन बार डाई तो कर सकते हैं, लेकिन फिर हमारा ये डिजाइन है, बोगल जाएगा, प्रिंटिंग अगर वाटर के अंदर तो ये जो मिट्टी और भूंद और चूना जो यहां लगाया था वो सब निकल गया है, इसके बाद इसको अगर अलिजरीन में डाई करेंगे, तो ये जहां जहां पर एलम लगी हुई है, वहीं लाल आया, दूसरी जगह पे लाल नहीं आया, ये आल का जाड बहुत बड़ा होता है, लेकिन उसके अंदर रंग, वो चार साल का है तब तक होगा, चार साल से ये एल्डर हो गया, फिर इसके अंदर कलर नहीं होगा, तो कुछ ये पोरबंदर और जुनागर साइड में, कुछ किसान अपने बाउंडरी पे ये पौदे लगाते थे, और चार साल से पहले उसको निकाल के मर्चंट को बेजते थे, मर्चंट से हमारे लोग लाते थे, ये सिंथेटिक आ गया और ये इको फ्रेंडली है, टॉक्सिक नहीं है, ये मेडर रूट है, ये इरान से भी आती है और अपना हिमालाय में भी होती है, इसके अंदर डाई करेंगे, तो ये टेरा कोटा रहड आएगा, ये दो कलर इस्प कुराने जमाने में समय कागज भी नहीं था, पैकेजिंग भी नहीं था, तो ये कपड़े के अंदर लपेट के, चार कोणों में बांध के, बीच में कुछ आटा वगएरा रख के, खड़िया करके, इसमें लाने के लिए इस्तमाल करते थे, नमाज बढ़ने में भी इस्तम के होइज आन palms के हमने हिना के अंदर डाई किया हिए, ये रुबाब रूट में डाई किया हूँ है, और ये लाख में डाई किया हुआ है, लाख जो है, वज एक कीडा है, तो ये अपना गुसला बनाती है, इसमें दो चीजे मिलती है, एक रेजिन मिलता है, दूसरा है के लिए आती है और सपानवुडनी लाकरी जो नेचरल दाई जो है वो थोड़ा वेक्स जैसा होता है तो गर्मिया होती है तब उसके अंदर हवा कावन जावन जावन जहता है तो ठंदक लगती है और ठंदी होती है तो बंध हो जाती है उसके रेसे उसकी वज़ा से इसके अ इसके बाद इसको ग्रीन कलर बनाने के लिए इसके अंदर जो हम वाइट रखना चाहते हैं, वहाँ पर रेजिस्ट प्रिंट कर दिया, दोनों तरफ प्रिंट करना पड़ता है, फिर अनार के छिलके को दो गंटा तक अबाल के इसके उपर हम इस्प्रे करते हैं, इसके बाद हल्दी, इसका इसके ऊपर स्प्रे करते हैं, दोनों तरफ, इसके बाद एलम के अंदर, फिटकडी के अंदर, पानी में डालके इसको हम डाई करेंगे, तो जहां जहां पे जो रेजिस्ट लगाया था, वहां पे ये वाइट निकल गया, ब्लू था, तो ये ग्रीन हो गया, और जो वाइट था वो भी पीला हो गया, जो दस स्टेज जो दिखा है, उससे भी पाँच स्टेज आगे, उसको मीना कारी अजरक बोलते हैं, इसके उपर दोबारा एलम रेजिस्ट किया हुआ है, और दोबारा लाइम रेजिस्ट किया हुआ है, फिर इंडिको के अंदर, दो मरतबा डाइम किया हुआ है, दोलाई करने के बाद अजरक को या तो मजिस्टा में डाइम किया जाता है, या पिर अली जरीन में डाइम किया जाता है, ये मजिस्टा का रंग है, और ये है अली जरीन का रंग, और ये दोनों तरफ प्रिंट होती है, अजरक क्योंकि जो तो मालदारी लोग हैं, वो सुबू को चार बजे चराने को जाते हैं, उस जमाने में ये बिजलियां तो थी नहीं, कि देख लेए के राइट साइड कौन सी हैं, तो कैसे भी पहन लेगा, जोनो राइट साइड होगा, और उसका कलर वो एकदम डार्क पहनते हैं, कभी-कभी और आदमे जिसा बर्म भी हो जाते हैं, तो जे डार्क कलर और वहां पही टर्ज़ाइड का दर्क लाइट करता है और को फाउंड करने में यहीं जाता हैं Traditionally, Ajarak uses natural dyes instead of chemical dyes. Due to this, neither the maker, nor the wearer, stands the risk of contracting diseases like asthma, cancer, or skin allergies. अभी ये जो ब्लोक बनते है ने वो सागवन की लकडी में से बना जाते हैं कागज के ऊपर कोई भी फूल पती ड्रोइंग करके ये मिती और पानी के साथ इसके ऊपर गसके और वो जो डिजाइन बनी है वो इसके ऊपर चिपका देते हैं इसके बाद ऐसे चोटी-चोटी फरसीों से इसको काता जाता है फिर जब ये ब्लोक बन जाता है तो इसकी कोपी करने पड़ती है तो इसके उपर जो इमेज आती है ये इमेज को लकडी के उपर इस मिटी से चिपका देते है फिर जो रखना है वो रख देंगे बाकी का खोद के निकाल देंगे Just as Ajrak's colors are derived from nature its designs too are inspired by it For example, Kakar which in Sindhi means a cloud An idol of a king priest at a site in Mohenjo-Daro shows him draped in this fabric quite similar to Kakar Miphoori inspired by the little bubbles formed by falling raindrops Haaso and Taveet which resembles in shape a Taveez or an amulet Rial derived from the Saudi Arabian currency of Rial Champakali, Mamad Shahi, Pencho and Kharak or the date palm In Islam, the date palm holds special significance Many Muslims observe iftar by consuming a date palm And in the Quran-e-Sharif, the date palm is mentioned 20 times That's the world If you do this, you can see that I do all the time We can see that in the past few weeks we have a young children from the UK called Elinid Edwards It's called the P.H.D. It's called our P.H.D. So it's called Dhamad ka It's called Dhamad ka In the Dhamad ka, it's called the P.H.D. कि हूँ अंग्रे जी बोलूं, कि अंग्रे जी आवरती ना थी तो एक चारान नी चौपड़िया थी, तो बचे यह ना थी, मैं चालू करी, what is this, how do you do, ने, पछे मजा आवी तो वरी कोई के dictionary आवे जी लिए आविया थी, तो एमाथी आवे को वाके जोई जी नी वादचीत करता हो, तो एम करता करता हो ने, प्रोसेस सम्झावता बराबर, सीखी कियो, कि अमें जो मदद करो तो आओं, आओं तामारी पासे में, कि दुपले आओं, मने खबर नहीं कि पहदी सूंता है कि इस्टडी कोने के वाई, तो मने एम क्या आपना सामें, बोल वावार कोई मरते तो आपनी भासा छूटता ही जाते, अने एक क्वेस्टन लिस्ट बनावी है आतलो लांबो, पाचे एक एक प्रस्ना मने पूछ दिया वे हूँ, जवाब आप तो आओं, इबाई है जो थीसिस लखी ने, यूनिवर्सिटी महापी हो इतली पहला गामा पास्ता है गई, बेजार बेमा मने बुलावी हो तो तो अब एम लोगों एम केदूं तो कि तमारे अड़ी कलाग लेक्चर करवानों कि अजरख नी खासियत सूंसे, अजरख क्यां थी आवी, केविदी ते बनने से, कौन-कौन पहरे से, सूं केविदी ते पहरा से, तो इमे लेक्चर करें उन्हें, अड़ी कलाग ने मजा आवी अजरख करें लोगों, पच्चही लोगों के प्रस्ना करें आता, जावाब आपया, पच्चही पूरी से, अजरख करी के अगले वर्से, अनरेडी डिग्री, दॉक्टर अप आर्ट, शरी असमायल मौमान खातरी, तो बदा ताडियो पाड़वा मने आवी नंदन देवा मन मैं तो मने आप। ओन के आप सुम उछे km ऐनाम रफॉत मेबधीन, कोई नंद रोगों आप एवर्सें के तो मैं पोछी होने जहने मने पोछी नहीं पोछी होने इपरोच कनलर जाता, मैं कि तो आ आप सुम उछी होने के, वह लोगों ने खिर्स पूरी सुन ए नratosनीउ लुब विएीर तार माजूक तु dost रूस्ट्टाटए तर शुझ सिर्टोफर आधक तर शुझ सुरलिछ से डियरूस्टरु माजू कायो तंक उसक्तवा दीष्णा स्थेथरू Award and the UNESCO Seal of Excellence. ये सब बहुत सारा इनाम और एक्राम मिला हुआ है। पाचे जे कोई कोलेज ना के स्टुडंट ना आर्ट्स कोलेज ना लोको आवे तो ये लोकोने पर सिख विया चीए। आने जेटलो आपने नालेज शेड करता हुए ये अपने एनो रिजल्ट मरत हुएचे। वो डिजाइनर्स लोक नए नए डिजाइन्स नए गार्मेंट्स नए कुछ प्रोड़क्त निकालते हैं। और उस प्रोड़क्त को अगर अजरख और यह तो दूसरे क्राफ्ट का अगर महत्वा मिलता जाए तो वो क्राफ्ट चिका रहेगा। और डिजाइनर्स को भी अजरख के क्राफ्समें के साथ काम करने में भी मज़ा आएगा। अजरख can also be interpreted as आज-रख. अजरख, the more number of times it is kept aside in between the various procedures, the brighter its colors emerge to be. Not just in our clothings and lifestyle, but Ajrak is capable of enhancing even our lives. In our fast lives of today, as a philosophy, Ajrak reminds us of the value of pause and patience. काथ गायकत मोर मलार किरातो, प्यू-प्यू शाब्ध पुकारत चाकत त क्यू-कू, कोचिल कंट किरातो, तो गनत् गड़तन भठ बहोत्गडाका, दननन थी वर्जिकार्न तौ, रुम्जूंगूंगु बर्सत भरका, प्रंगो थी रंगो बेलाता, भात भात ना प्राण पुराता दूर थी थाय जलक ए जरक ए जरक ए जरक प्रेरी मन मा थाय हरक ए जरक ए जरक प्रेरी मन मा थाय हरक ए जरक